हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ की DOE की तरफ से आपको मैथ्स की एक support material की बुक मिली है इंग्लिश मीडियम की। ये सेशन आपके पास 2023 टू 24 वाले सेशन की मिली हुई है। इस बुक में हमने अपना चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 स्टार्ट कर दिया है। तो चैप्टर 2 आज पॉलिनोमियल्स ही मैं आगे कंटिन्यू करा रही हूँ। लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर 29 तक कर लिए थे, चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 30 की। इसमें आपसे क्या कह रहा है, फैक्टराइज करना है, ठीक है। स्पेलिंग थोड़ी सी गलत लिखी है, आप ऊपर से देख के लिख लीजिएगा। फैक्टराइज में आपको क्या करना है, एक्स क्यूब है प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर है प्लस इलेवन एक्स है प्लस सिक्स है। तो देखो कैसे होगा factorise. X cube plus six x square plus eleven x plus six है, ये दे रखा है आपको, ठीक है। आप क्या करो, इसे थोड़ा स्प्लिट कर लो। सिक्स एक्स स्क्वायर को मैंने लिख दिया five x square plus one x square, लिख सकते हैं। सेम ऐसे इलेवन एक्स स्क्वायर को मैंने लिख दिया यहाँ six x square plus five x square, और ये प्लस का सिक्स ऐसी है। मैंने एक इस टर्म को और एक इस टर्म को स्प्लिट कर दिया है दो पार्ट्स में, पर स्प्लिट इस तरीके से किया है कि जब आप वापसी प्लस करो तो वही नंबर आ रहा है आपके पास, ठीक है। अब आपको पेयरिंग करनी है। पेयरिंग आप इस अकॉर्डिंग करो कि दोनों ब्रैकेट्स में कॉमन जो है वो सेम आ जाए। तो अगर मैं यहाँ पर एक्स क्यूब प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर और प्लस का सिक्स एक्स एक साथ ले लेती हूँ, ठीक है, प्लस एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस सिक्स एक साथ ले लिया। कौन कौन सी टर्म्स लिए वो देखिए, एक दो तीन, ये तीन टर्म्स एक साथ लिए, बची हुई तीन टर्म्स एक साथ लिए, ठीक है। अब इन तीनों टर्म्स में से मैंने x को कॉमन लिया तो यहाँ बचा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर बचेगा आपके पास अंदर फाइव बचेगा, एक x बच जाएगा और सिक्स बचेगा यहाँ पर। इसमें से आप क्या कॉमन ले सकते हो, देखो x तो कॉमन नहीं आ रहा क्योंकि सिक्स के साथ x नहीं है, तो इसमें सिर्फ वन ही कॉमन आ सकता है। अंदर आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स ऐसे ही बच रहा है। आप देख लो दोनों ब्रैकेट सेम आ रहे हैं, तो इसका मतलब x प्लस वन मैंने एक बार लिख दिया, एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स एक साथ लिख दिया। अब x प्लस वन को फिलहाल के लिए आप ऐसे ही छोड़ दो और इस वाले सेकंड वाले ब्रैकेट में मिडल टर्म स्प्लिट कर दो। प्लस माइनस करके फाइव एक्स चाहिए, मल्टीप्लाई करके सिक्स एक्स स्क्वायर चाहिए, तो आप टू और थ्री बहुत आसानी से इसके फैक्टर्स ले सकते हो। प्लस का टू एक्स और प्लस का थ्री एक्स ले सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ आ जाएगा एक्स प्लस वन, इन दोनों की एक पेयरिंग की है, इन दोनों की एक पेयरिंग। एक्स कॉमन लिया तो यहाँ एक्स प्लस का टू आ गया, थ्री कॉमन लिया तो यहाँ भी एक्स प्लस का टू आ जाएगा। तो एक आ गया एक्स प्लस वन, ये तो बाहर वाला ब्रैकेट ऐसी है, एक एक्स प्लस टू आ गया और एक एक्स प्लस थ्री आ गया। देखो हाईएस्ट डिग्री थ्री थी तो तीन ही फैक्टर्स आएंगे फैक्टराइज करोगे तो, है ना। तो ये तीनों फैक्टर्स आपके आ गए।
ये आप पे पूरा क्वेश्चन नंबर थर्टी क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन थर्टी वन में आपसे क्या कह रहे हैं, if x square plus y square is equal to forty nine and x minus y is equal to three, then find the value of x cube minus y cube. आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, x cube minus y cube की निकालनी है। तो x cube minus y cube की अगर मैं आइडेंटिटी लगाऊं, होती है एक्स माइनस वाई, दूसरे ब्रैकेट में होता है x square plus y square plus x y. अब मेरे पास एक्स माइनस वाई की वैल्यू है, x square plus y square की भी वैल्यू है, लेकिन एक्स इंटू वाई की वैल्यू नहीं है। तो पहले मुझे इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, एक्स माइनस वाई का होल क्यूब होता है मेरे पास x square plus y square minus का टू एक्स वाई। तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू मुझे पता है थ्री, तो मैंने थ्री पुट कर दी। X square plus y square की वैल्यू पता है फोर्टी नाइन माइनस का टू एक्स वाई ऐसी है। थ्री थ्री जा नाइन हो गया, फोर्टी नाइन माइनस का टू एक्स वाई हो गया, two x y is equals to में फोर्टी नाइन माइनस का नाइन हो गया, ट्रांसपोज कर दिया तो two x y is equals to में फोर्टी हो गया। एक्स वाई की वैल्यू मैंने यहाँ से निकाल ली, ट्वेंटी आ गई। आपको ये पता चला मैंने यही वाली आइडेंटिटी क्यों लगाई, क्योंकि यहाँ मुझे x माइनस वाई की वैल्यू दे रखी थी। अगर x प्लस वाई की दे रखी होती तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर लगाती। ठीक है, अब आप आ जाओ अपनी आइडेंटिटी में जिसकी वैल्यू आपको निकालनी थी, एक बार दोबारा लिख लेते हैं। ये है जिसमें से x माइनस वाई जो है वो मेरे को क्वेश्चन में थ्री गिवन है, x square plus y square forty nine given है और x इंटू वाई मैंने अभी फाइंड किया है ट्वेंटी, तो ये हो गया सिक्सटी नाइन। इंटू कर दो, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री सिक्स जा एटीन, नाइनटीन ट्वेंटी, तो ये आपकी वैल्यू आ गई x cube minus y cube की। क्लियर है? तो आज की क्लास में अगेन हमने अपने दो क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए इस चैप्टर के, thirty and thirty one. Daily basis पे आपको वीडियोस मिल रही हैं चैप्टर वन एंड चैप्टर टू की, तो आप साथ साथ क्वेश्चंस को कंप्लीट करते रहिए। जिन क्वेश्चंस में दिक्कत है साथ के साथ कमेंट करके पूछते रहिए। आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में आपको मिल जाएंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे जब भी वीडियो अपलोड होए। और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए, उन्हें बताइए कि इस चैनल पे support material के सॉल्यूशंस मिलने स्टार्ट हो गए हैं। Thank you.